नमस्कार, मैं मनोज साहू Competition Wing के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत करते हैं। MCQ सीरीज जो CGPSC prelims को ध्यान में रखते हुए हम चला रहे हैं, उसका आज का हमारा ये आठवां लेक्चर होने वाला है, जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं कलचुरी किस प्रकार से, कलचुरियों का पतन किस प्रकार हुआ छत्तीसगढ़ में और maratha किस प्रकार से स्थापित हुए। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं छत्तीसगढ़ में कलचुरी, कलचुरियों का पतन किस प्रकार हुआ। कलचुरियों को हम लोग पिछले जो क्लास है उसमें पढ़ चुके हैं काफ़ी डिटेल में, तो आज मैं उनको और रिपीट नहीं करूंगा। आज मैं बता देता हूं कि कलचुरी जो थे, हमें पता है कि 1000 में स्थापित हो, 1000 में उन लोग ने शासन व्यवस्था स्थापित किया था छत्तीसगढ़ में और 1741 तक राज्य करते हैं। ठीक है, तो कलचुरियों की जो राज व्यवस्था रहती है, तो कलचुरियों का जो शासन रहता है वो दो जगह रहता है, उसका शासन का क्षेत्र एक रतनपुर क्षेत्र रहता है और दूसरा कौन सा क्षेत्र रहता है, रायपुर क्षेत्र। ठीक है, रतनपुर में अंतिम शासक रहते हैं रघुनाथ सिंह। ठीक है, रघुनाथ सिंह क्या, जब आक्रमण होता है रघुजी प्रथम का, तो रघुनाथ सिंह की आयु हो गई रहती है इस समय 60 वर्ष। ठीक है, कितनी उम्र हो गई रहती है इनकी, 60 वर्ष। और दूसरा, ये पुत्र निधन के शोक में रहते हैं। ठीक है, पुत्र निधन के शोक में रहते हैं, इनके पुत्र की, पुत्र की मृत्यु हो गई रहती है। ठीक है, तो उनके निधन के शोक में डूबे रहते हैं, तो राजकाज में इनका बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं रहता है। तो इसका लाभ कौन उठाएंगे, इनका लाभ उठाते हैं maratha शासक रघुजी प्रथम के सेनापति भास्कर पंत। रघुजी प्रथम जो है, रघुजी जो प्रथम रहते हैं वो एक maratha शासक रहते हैं। वो जब maratha शासक रहते हैं कहाँ पे, नागपुर क्षेत्र में, तो वो अपना जो साम्राज्य विस्तार है वो करने के लिए बंगाल और उड़ीसा अभियान, विजय अभियान के लिए निकलते हैं। तो जो नागपुर से बंगाल विजय, बंगाल उड़ीसा का जो मार्ग पड़ता है उसके मध्य में आपको देखने को मिलेगा छत्तीसगढ़, और छत्तीसगढ़ में शासन रहता है यहाँ पे कलचुरियों का। ठीक है, किनका शासन रहता है, कलचुरियों का शासन रहता है। तो यहाँ पे उन लोगों को एक बहुत अच्छा मौका बन जाता है, क्योंकि रघुनाथ सिंह जो है क्या है, 60 वर्ष के हो गए हैं, बहुत वृद्ध हो, हो चुके हैं, और दूसरा उनमें नेतृत्व क्षमता की भी काफ़ी कमी रहती है और वो योग्य शासक भी नहीं रहते। तो इनको यहाँ से हटाने का एक बहुत ज़बरदस्त मौका मिल जाता है उन लोगों को। तो क्या करता है भास्कर पंत, आक्रमण कर देते हैं रतनपुर क्षेत्र में और 1741 में, और रघुनाथ सिंह को हटा देते हैं यहाँ से। यहाँ पे याद रखना, आक्रमण होता है 1741 में। कौन करता है आक्रमण, भास्कर पंत करते हैं आक्रमण। किनके द्वारा किया जाता है, भास्कर पंत। भास्कर पंत ये कौन है, सेनापति हैं किसके, रघुजी प्रथम के सेनापति है, ध्यान में रखना। भास्कर पंत कौन है? रघुजी प्रथम के सेनापति है, जो 1741 में आक्रमण करते हैं रघुनाथ सिंह पर और उनको हटा देते हैं सत्ता से, ठीक है। और जब सत्ता से हटाते हैं इनको, रघुनाथ सिंह को, माफ कीजिएगा, सत्ता से नहीं हटाते हैं, रघुनाथ सिंह जो है बहुत दुर्बल शासक रहते हैं, तो वैसे भी ये इनके आक्रमण का सामना नहीं करते हैं। और इनकी जो दो पत्नियां रहती है, पद्म कुंवर और लक्ष्मण कुंवर, वो भास्कर पंत के समक्ष आत्मसमर्पण कर देती है श्वेत पताका लहराकर राजमहल से, ठीक है। इनको याद रखना आप लोग, दो नाम जो आप लोग को देखने को मिलेगा यहाँ पे, दो नाम आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पे। देखिए, रघुनाथ सिंह की दो पत्नियां रहती है, रघुनाथ सिंह की दो पत्नियां रहती है, कौन कौन? लक्ष्मण कुंवर और पद्म कुंवर। पद्म कुंवर, ये दोनों जो है श्वेत पताका लहराकर राजमहल से, ठीक है, ये दोनों जो है श्वेत पताका लहराकर राजमहल से आत्मसमर्पण कर देती है, ठीक है, आत्मसमर्पण कर देती है। तो चूंकि जो है यहाँ पर जो कलचुरी जो साम्राज्य है वो किसके अधीन चला गया? मराठों के अधीन चला गया रघुजी प्रथम के समय पे, ठीक है। रघुजी प्रथम के समय किसके अधीन चला गया? यहाँ पे मराठों के अधीन चला गया, रघुजी प्रथम के अधीन। अब यहाँ पर ध्यान देना, रघुजी प्रथम के जो सेनापति रहते हैं भास्कर पंत, वो इधर आक्रमण कर रहे हैं 1741 में, ठीक है। ये तो यहाँ पे इन लोगों इनको हटा दिए और यहाँ पे एक व्यक्ति को नियुक्त करते हैं शासन को संभालने के लिए। क्योंकि ये व्यस्त रहते हैं किसमें, बंगाल उड़ीसा अभियान में व्यस्त रहते हैं, तो वो आकर तो यहाँ पे राज्य नहीं कर सकते, तो क्या करते हैं, वो एक प्रतिनिधि को नियुक्त करते हैं, वो एक प्रतिनिधि को नियुक्त करते हैं जिसका नाम रहता है कुली नगीर। प्रतिनिधि को नियुक्त करते हैं जिसका नाम रहता है कुली नगीर। कुली नगीर कौन है? प्रतिनिधि है किसका? मराठों का प्रतिनिधि। अप्रत्यक्ष रूप से रघुनाथ सिंह को राजा जरूर बना देते हैं, लेकिन उनकी देखरेख के लिए कौन रहते हैं? कुली नगीर रहते हैं, ताकि जो है रघुनाथ सिंह उन लोगों को वार्षिक रूप से जो कर वगैरह पटाते हैं वो पटाते रहे और इनके नेतृत्व में, किनके, मराठों के नेतृत्व में वो काम करें, ठीक है। इसके लिए किसको नियुक्त कर रहे हैं? कुली नगीर को नियुक्त कर रहे हैं, यहाँ पे ध्यान रखना है। लेकिन कुली नगीर, कुली नगीर को भी रघुनाथ सिंह आगे चलकर क्या कर देते हैं, उनको हटा देते हैं वहां से, उनको भगा देते हैं और खुद शासन करने लगते हैं। और कुछ दिन बाद लगभग 1755 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है रघुनाथ सिंह की, ठीक है। 1755 ईस्वी में रघुनाथ सिंह की मृत्यु हो जाती है और रघुनाथ सिंह के बाद आते हैं शासक मोहन सिंह। देखो मोहन सिंह के बारे में मैं बता चुका हूँ, मोहन सिंह जो है इन्हीं के वंशज रहते हैं, ठीक है। कलचुरी काल में जब पढ़ेंगे आप लोग तो बीच में आते हैं, आता है मोहन सिंह का नाम। राज सिंह के बाद जब राज सिंह की मृत्यु हो रहती है तो राज सिंह जो है अपना उत्तराधिकारी किनको नियुक्त कर रहे रहते हैं? मोहन सिंह को नियुक्त कर रहे रहते हैं। और मोहन सिंह उस समय क्या कर रहा था, शिकार पे गया रहता है, इसीलिए उनके चाचा, ठीक है, किनके चाचा? मोहन सिंह के, रघुनाथ सिंह के जो रहते हैं अपने चाचा, किसको? सिद्धार्थ सिंह को शासन बना देते हैं, ठीक है। और सिद्धार्थ सिंह के बाद आगे चलकर रघुनाथ सिंह शासक बन जाते हैं, ठीक है। इसको पिछली क्लास में पढ़ चुका है। अभी याद रखना आप लोग, रघुनाथ सिंह शासक बनते हैं यहाँ पे किसके अधीन? मराठों के अधीन पहला शासक। उसके बाद कौन आते हैं? मोहन सिंह आते हैं। तो पहला शासक मराठों के अधीन कौन था? रघुनाथ सिंह था। और दूसरा शासक कौन था? मोहन सिंह था, ठीक है। क्लियर हो गया। रघुनाथ सिंह पहला मराठों के अधीन शासक बना, दूसरा मोहन सिंह बना। ये तो हो गया रतनपुर क्षेत्र में। इसी प्रकार आपको देखने को मिलेगा रायपुर क्षेत्र में। रायपुर क्षेत्र में क्या होता है, 1750 में, यहाँ पे ध्यान रखना, 1750 में मराठे यहाँ पे स्थापित होते हैं रायपुर क्षेत्र में। 1750 में मराठे स्थापित होंगे। इस समय शासक रहते हैं अमर सिंह। अमर सिंह को उनके शासन से, वैसे भी ये बहुत कमजोर शासक रहता है, इनके पास पर्याप्त सैन्य सहायता, सैनिक भी नहीं रहते, इसलिए वो क्या करता है, क्या करता, आक्रमण का सामना नहीं कर पाता है, ठीक है। तो इसको तो वैसे भी हरा देगा ये कौन? भास्कर पंत। और यहाँ पे इसको अमर सिंह को तीन क्षेत्र देता है जीवन निर्वहन के लिए, पाटन, रायपुर, ठीक है, और एक और क्षेत्र है, पाटन क्षेत्र, रायपुर क्षेत्र और एक और क्षेत्र। तीन क्षेत्र जो है इनको किसके लिए दे देता है? जीवन निर्वहन के लिए दे देता है, ठीक है, पाटन, रायपुर, ठीक है। और इसके बाद आते हैं शिवनाथ सिंह। तो ये, ये भी यहाँ पे क्या है, मराठों के अधीन शासन कर रहे हैं। इसके बाद आते हैं शिवनाथ सिंह, जो अमर सिंह का बेटा रहता है। शिवनाथ सिंह को भी जो है ये तीनों क्षेत्र जब मिला रहता है अमर सिंह को, तो अमर सिंह की जब मृत्यु हो जाती है तो तीन क्षेत्र उन लोग से, उनसे फिर से छीन लेते हैं और शिवनाथ सिंह को केवल एक क्षेत्र दिया जाता है, बरगढ़, बरगढ़ क्षेत्र। महासमुंद का एक क्षेत्र है बरगढ़, वो दिया जाता है जीवन निर्वहन के लिए। और रायपुर से जो है एक एक रुपए वसूलने का, रायपुर के, रायपुर परगने के प्रत्येक गांव से एक एक रुपए वसूलने का इनको अधिकार दिया रहता है ताकि वो अपना जीवन यापन कर सकें, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पे इन इस सभी चीजों को आप लोगों को याद रखना है। इसके अलावा यहाँ पे एक और इंटरेस्टिंग चीज आती है, रघुनाथ सिंह, रघुनाथ सिंह के बाद मोहन सिंह, यहाँ पे अमर सिंह और शिवनाथ सिंह, ठीक है। तो फिलहाल इतना चीज याद रख लीजिए, आगे जब हम प्रश्न करेंगे तो इससे रिलेटेड और भी चीजें जो है देखने को मिलेगी, वो मैं बताते, बताते जाऊंगा एक एक करके, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ, कलचुरी, कलचुरियों को इन लोगों ने क्या कर दिया, हटा दिया। अब जो मराठा शासन है वो कैसे चलता है, ठीक है, छत्तीसगढ़ में, उसको किस प्रकार से हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ में जो मराठा जो शासन है उसको हम लोग पांच अलग-अलग कैटेगरी में बांट के पढ़ेंगे। सबसे पहला हम देखेंगे अप्रत्यक्ष शासन, जो हमने अभी समझ, समझ लिया, 1741 से लेकर अठारह, सत्रह सौ अंठावन तक, ठीक है। ये जो, ये जो घटनाएं जो घट रही है वो किसके बीच में घट रही है, 1741 से लेकर सत्रह सौ अंठावन तक। सत्रह सौ अंठावन में मोहन सिंह की मृत्यु हो जाती है, सत्रह में मोहन सिंह की मृत्यु हो जाती है और यहाँ पे बिंबा जी का आगमन हो जाता है और बिंबा जी जो है प्रत्यक्ष रूप से छत्तीसगढ़ में शासन करने लगते हैं। ठीक है, तो सत्रह सौ अंठावन, सत्रह सौ इकचालीस से सत्रह सौ अंठावन तक अप्रत्यक्ष शासन रहता है। इसी प्रकार यहाँ पे भी रघुनाथ सिंह के शिवनाथ जब बिंबा जी आते हैं तो रतनपुर और रायपुर दोनों का एकीकरण कर देते हैं, अलग अलग दोनों जगह पे शासन नहीं करते हैं, बिंबा जी दोनों को एक कर देते हैं। ठीक है, जिसको कहा जाता है रतनपुर और रायपुर का एकीकरण। ठीक है, इसके बाद हम पढ़ेंगे प्रत्यक्ष मराठा शासन जो शुरू होता है बिंबा जी के शासनकाल से। ठीक है, तो बिंबा जी के शासनकाल, जो बिंबा जी का जो शासनकाल है सत्रह सौ अंठावन से सत्रह सौ सत्तासी तक था। इसी को प्रत्यक्ष मराठा शासन में पढ़ेंगे हम लोग। इसके बाद पढ़ेंगे सूबा शासन। सूबा शासन जो है बिंबा जी के बाद शुरू होगा जब व्यंकोजी भोसले राजा बनेगा आगे चल के। व्यंकोजी भोसले जो है नागपुर का, छत्तीसगढ़ का राजा बनता है आगे चलकर, और वो जो है सूबा, एक सूबा व्यवस्था है उसके अधीन छत्तीसगढ़ की जो छत्तीसगढ़ का जो राज्य है उसको चलाने चलाने की कोशिश करता है। इसके बाद चौथा पढ़ेंगे हम लोग ब्रिटिश शासन के अधीन मराठा, जिसमें 1818 से लेकर 1830 की घटना हम लोग पढ़ने वाले हैं। फिर भोसला भोस, पुनः भोसला शासन। देखिए 1818 के बाद क्या होता है, रघुजी रघुजी तृतीय जो रहते हैं, इसके बाद जो शासक बनते हैं रघुजी तृतीय, वो अल्पवयस्क रहते हैं। तो अल्पवयस्क रहते हैं तो क्या होता है, यहाँ पर वो शासन संभालने के लिए योग्य नहीं रहता। तो ब्रिटिश जो गवर्नमेंट रहती है वो क्या करती है, राजा राजा रहते हैं रघुजी प्रथम, लेकिन उसके उसको संभालने के लिए ब्रिटिश अधीक्षकों की नियुक्ति कर दी जाती है। ठीक है, यही हम पढ़ने वाले हैं, अलग अलग ब्रिटिश अधीक्षक देखेंगे। इसके बाद पुनः भोसला शासन, पुनः भोसला शासन में हम देखेंगे कि रघुजी तृतीय वयस्क हो जाते हैं और आगे चलकर शासन को संभालते हैं। ठीक है, तो ये हमारा जो है पढ़ने का तरीका रहेगा। इसी प्रकार से हम पूरे मराठा शासन को पढ़ेंगे। आज हम मुख्य रूप से दो टॉपिक को कवर करने वाले हैं, अप्रत्यक्ष मराठा शासन और प्रत्यक्ष मराठा शासन, जिसमें हमने अप्रत्यक्ष मराठा शासन को समझ लिया यहाँ से। ठीक है, पहले रघुनाथ सिंह, फिर मोहन सिंह रतनपुर में, और यहाँ पे अमर सिंह और शिवनाथ सिंह, चार शासक हुए हैं अप्रत्यक्ष रूप से शासन करने वाले। इसके बाद हम देखते हैं छत्तीसगढ़ में मराठा शासन किस प्रकार से स्थापित होता है। ठीक है, यहाँ पे हमने देखा सबसे पहले 1741 में आक्रमण होता है रतनपुर पर। ठीक है, कौन आक्रमण करता है? रघुजी प्रथम के सेनापति रहते हैं भास्कर पंत। भास्कर पंत जो है रघुजी प्रथम के सेनापति रहते हैं। ये करते हैं 1741 में आक्रमण। ठीक है, कब करते हैं? 1741 में आक्रमण करते हैं। मराठा शासन 1741 से लेकर चलेगा आपका अठारह चौवन तक, ठीक है। ये टोटल जो है टाइम पीरियड है maratha शासन का छत्तीसगढ़ में। रघुजी प्रथम तो किस प्रकार से इनके, इनका वंश किस प्रकार से रहता है वो पहले समझते हैं हम लोग। क्यों इसको समझना जरूरी है, क्योंकि आप लोग बीच बीच में बहुत सारे नाम देखेंगे और वो नाम आप लोगों को, आप लोगों के मन में कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है। तो उसको जो है सबसे पहले हम लोग को समझना जरूरी है कि ये इनकी वंशावली किस प्रकार थी और यही जो है आगे चलकर राजा किस प्रकार बनते हैं, maratha शासन किस प्रकार से चलता है, वो हमें यहाँ से समझ में आएगा। रघुजी प्रथम सबसे पहले देखते हैं। रघुजी प्रथम, रघुजी प्रथम के समय क्या हुआ, आक्रमण हुआ, ठीक है, कहाँ पे, छत्तीसगढ़ में, ठीक है। रघुजी प्रथम के समय आक्रमण हुआ छत्तीसगढ़ में। रघुजी प्रथम की दो पत्नी रहती है, एक रहती है सोलाबाई और दूसरी रहती है बालाबाई, ठीक है। एक रहती है सोलाबाई और दूसरी पत्नी रहती है बालाबाई। क्लियर। सोलाबाई के दो पुत्र रहते हैं, बिंबा जी और मुधो जी, और उसी प्रकार से बालाबाई के दो पुत्र रहते हैं, जानको जी और साबा जी, ठीक है। जानको जी और साबा जी। जानको जी जो है आगे चलकर इन रघुजी प्रथम जो है इन चारों अपने चारों पुत्रों को अलग-अलग क्षेत्र बांट देते हैं। वो अलग-अलग क्षेत्र कौन से रहते हैं वो देखते हैं हम लोग, ठीक है। जानको जी को नागपुर का क्षेत्र मिलता है, ठीक है। साबा जी को बरार का क्षेत्र मिलता है, मुधो जी को चांदा वाला क्षेत्र मिलता है और बिंबा जी को छत्तीसगढ़ का क्षेत्र मिलता है शासन करने के लिए। अब अलग-अलग क्षेत्र तो दे दिए है, लेकिन अभी भी यहाँ क्या होगा, यहाँ पे उत्तराधिकार को लेकर संघर्ष होता है। किनके मध्य, मुधो जी और जानको जी के मध्य, ठीक है। जानको जी जो है इनको नागपुर का क्षेत्र मिला रहता है, तो इसका विरोध करते हैं मुधो जी। नागपुर जो रहता है बड़ा क्षेत्र रहता है, ठीक है, यहाँ पे हर कोई जो है शासन करना चाहता है नागपुर क्षेत्र में। तो मुधो जी और जानको जी के बीच में उत्तराधिकार को लेकर एक संघर्ष होगा, जिसमें जानको जी की जीत होती है। किनकी जीत हो रही है यहाँ पे, जानको जी की जीत हो जी, जीत हो रही है। जानको जी क्या करते हैं, ये जो है यहाँ पे जानको जी क्या करेंगे, बिंबा जी को छत्तीसगढ़ भेज देते हैं शासन करने के लिए, ठीक है। छत्तीसगढ़ हालांकि मिला रहता है, लेकिन छत्तीसगढ़ में बिंबा जी शुरू में नहीं जाते हैं, उनका मन नहीं रहता है, इच्छा नहीं रहती है जाने की, ठीक है। तो ये शुरू में नहीं जाते हैं, इनको भेजा जाता है जानको जी द्वारा छत्तीसगढ़ में शासन करने के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पे उत्तराधिकार का संघर्ष देखने को मिला मुधो जी और जानको जी के बीच में, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए बिंबा जी जो आगे चलकर छत्तीसगढ़ के प्रथम maratha शासक बनते हैं। कौन है ये छत्तीसगढ़ के प्रथम maratha शासक?
छत्तीसगढ़ के प्रथम मराठा शासक पूछा गया तो कौन है? बिंबा जी हैं। इसको ध्यान में रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आज की हमारी जो क्लास होने वाली है इसी पर केंद्रित होने वाली है, बिंब-, बिंबा जी के पूरे शासनकाल पर केंद्रित होने वाली है। छत्तीसगढ़ में शासन करते हैं। छत्तीसगढ़ में इनका आगमन जो होता है वो 4 फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को होता है, ध्यान में रखना, 4 फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को। हालांकि इसका कार्यकाल सत्रह सौ अंठावन के बाद शुरू होगा, सत्रह सौ अंठावन से लेकर सत्रह सौ सत्तासी तक इनका आगमन होता है। कहाँ पे? रायपुर क्षेत्र में इनका आगमन होता है, ध्यान रखना, रतनपुर क्षेत्र में नहीं होता। इनका आगमन जो होता है पहले रायपुर आते हैं, फिर तीन महीने के बाद वो रतनपुर पहुंचते हैं। जब बिंबा जी छत्तीसगढ़ में आते हैं तो यहाँ पे जो शासक रहते हैं वो कौन रहता है? मोहन सिंह। मोहन सिंह जो है यहाँ पे उसका दबदबा रहता है, लेकिन फिर भी इनको किसी प्रकार के विरोध का सामना नहीं करना पड़ता, क्योंकि सत्रह सौ अंठावन में मोहन सिंह की मृत्यु हो जाती है। ठीक है, तो इनको बहुत आसानी से छत्तीसगढ़ वाला क्षेत्र मिल जाता है। अगर आपको ऐसे सेंटेंस बना के देता है कि क्या बिंबा जी को आक्रमण का सामना करना पड़ा छत्तीसगढ़ में स्थापित होने के लिए या संघर्षों का सामना करना पड़ा, तो बिल्कुल नहीं लेना है। बिंबा जी को किसी भी प्रकार का संघर्ष या आक्रमण नहीं झेलना पड़ा था। ठीक है, तो यहाँ पे बिंबा जी पहले मराठा शासक हुए। इनके तीन पत्नियां रहती है, आनंदी, उमा और रमा। ठीक है, आनंदी का रोल सबसे ज्यादा देखने को मिलेगा क्योंकि बिंबा जी की मृत्यु के बाद शासन भार को कौन चलाती है? आनंदी चलाती है। ठीक है, तो यहाँ पे आनंदी का नाम आप लोगों को एकदम मुंह जबानी याद होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे मुधो जी। मुधो जी उनके भाई रहते हैं। मुधो जी के तीन पुत्र रहते हैं, चिमना जी, व्यंको जी, रघुजी द्वितीय। इसको क्यों बता रहा हूं? क्योंकि आगे चलकर इनमें से ही एक जो है राजा बनता है छत्तीसगढ़ का, ठीक है, मराठा शासक बनता है। तो बिंबा जी का कोई पुत्र नहीं रहता, तो बिंबा जी क्या करते हैं, चिमना जी को उत्तराधिकार नियुक्त कर देते हैं। यहाँ पे ध्यान देना, चिमना जी को उत्तराधिकारी नियुक्त करते हैं कौन? बिंबा जी। चिमना जी को उत्तराधिकारी नियुक्त करते हैं आनंदी और बिंबा जी उत्तराधिकारी। आगे चल के राजा कौन बनेगा? चिमना जी बनेगा, और चिमना जी बन भी जाते हैं। लेकिन रघुजी द्वितीय जो सबसे बड़े पुत्र रहते हैं मुधो जी के, वो इनको षड्यंत्र पूर्वक इनकी हत्या करवा देते हैं चिमना जी की। ठीक है, तो चिमना जी की हत्या करवा देते हैं, सत्रह सौ सत्तासी में ही इनकी हत्या करवा देते हैं। और आगे चलकर, अ, ये नागपुर क्षेत्र में शासन करने चले जाते हैं और व्यंको जी को धुरंधर की उपाधि देकर अगला शासक बना देते हैं। तो यहाँ पे ध्यान देना, पहला यहाँ पे शासक कौन बन रहा है? बिंबा जी बन रहा है। ठीक है, उसके बाद कुछ दिनों के लिए आनंदी भी शासिका रहती है जब तक चिमना जी नहीं नियुक्त रहते हैं। इसके बाद तीसरे में चिमना जी आएंगे और चौथे नंबर पे आपको देखने को मिलेगा व्यंको जी भोसले। व्यंको जी भोसले को रघुजी द्वितीय धुरंधर की उपाधि देकर छत्तीसगढ़ का शासक नियुक्त करते हैं। ठीक है, तो अगला शासक कौन आ रहे हैं? व्यंकोजी आ रहे हैं। व्यंकोजी के बाद परसोनजी भोसले आते हैं। परसोनजी भोसले काफी दुर्बल शासक रहते हैं, तो उनको हटा के अप्पा साहब जो है शासक बनते हैं आगे। ठीक है, तो ये आप लोगों को ये सीक्वेंस याद रखना है, इसी से क्वेश्चन बनेगा। बिंबाजी भोसले, ठीक है, फिर आनंदीबाई, फिर चिमना जी, फिर आपको व्यंकोजी देखने को मिलेगा, फिर परसोनजी भोसले और लास्ट में अप्पा साहब। ठीक है, ये घटनाक्रम कब तक चलेगा? लगभग लगभग 1818 तक चलेगा। ठीक है, सूबा शासन व्यवस्था तक। तो इसको आप लोगों को ये जो वंशावली है इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर इसको नहीं समझोगे तो आगे चलकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट होने वाला है। ठीक है, तो अब एक एक करके हम लोग प्रश्न देखते हैं, फिर मैं बताऊंगा इसमें क्या क्या चीज़ें हैं जो आप लोगों को याद रखनी चाहिए। बिंबा जी के शासनकाल से संबंधित कुछ घटनाएं रही हैं, उसको देखेंगे हम लोग। बिंबा जी का शासनकाल ही हम लोग आज की क्लास में अच्छे से कवर करने वाले हैं। क्यों बिंबा जी को हम लोग इतना डिटेल में पढ़ रहे हैं? क्योंकि अभी पिछले अगर हम लोग देखें, पिछला पिछले साल का अगर हम लोग क्वेश्चन पेपर देखें तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से, किस गहराई से प्रश्न पूछा जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को चार कथन दिए हुए हैं, चारों कथन में सही कथन की पहचान करना है। पहला कथन दिया हुआ है, 1741 में भोसला सेनापति भास्कर पंत ने अपने बंगाल उड़ीसा अभियान के मार्ग पर रतनपुर राज्य पर तीस हजार सैनिकों के साथ आक्रमण किया। ठीक है, दूसरा कथन दिया हुआ है, रघुनाथ सिंह ने आक्रमण का विरोध नहीं किया। रतनपुर ने मराठा प्रतिनिधि कुली नगीर को नियुक्त किया। रतनपुर में आएगा यहाँ पे, रतनपुर में मराठा प्रतिनिधि कुली नगीर को नियुक्त किया गया। रघुजी प्रथम के पुत्र बिंबाजी रतनपुर का प्रथम मराठा शासक बना। ठीक है, तो ये जो है चारों कथन सही है, इसका ऑप्शन आ जाएगा डी। ठीक है, इसको देखो यहाँ पे समझते हैं, इसका सही आंसर पहले बता देता हूं, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चारों कथन सही है। जब 1741 में आक्रमण करते हैं तो वहां पे 30,000 सैनिकों के साथ आक्रमण करना है, करते हैं। ये आप लोगों को बिल्कुल याद रखना है। कितने सैनिकों के साथ? 30,000 सैनिकों के साथ छत्तीसगढ़ में आक्रमण करते हैं भास्कर पंत। ठीक है, दूसरा जो कथन दिया हुआ है, क्या रघुनाथ सिंह ने आक्रमण का विरोध किया? बिल्कुल नहीं किया, वो विरोध की स्थिति में थे ही नहीं। यहाँ की अर्थव्यवस्था पूरी तरह चौपट हो चुकी थी कलचुरियों की, और इसके साथ साथ उनके पास पर्याप्त सैनिक भी नहीं थे जिस जिसकी मदद से वो लड़ सकते। तो यहाँ पे आक्रमण का विरोध बिल्कुल नहीं किया, ये बिल्कुल सही कथन है। रतनपुर में रतनपुर में मराठा प्रतिनिधि कुली नगीर को नियुक्त किया गया। ये मैं पहले भी बता चुका हूं कि जब रघुनाथ सिंह की पत्नियां आत्मसमर्पण करती है तो रघुनाथ सिंह को अप्रत्यक्ष मराठा शासक जरूर बना देते हैं भोसले, लेकिन प्रतिनिधि के रूप में कुली नगीर को नियुक्त कर देते हैं। और रघुजी प्रथम के पुत्र बिंबाजी भोसले अगले जो है शासक बनते हैं, मतलब प्रथम मराठा शासक बनते हैं छत्तीसगढ़ में। तो चारों कथन बिल्कुल सही है। इस प्रकार से क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेगा।
दूसरा क्वेश्चन है, भोसला वंश की उत्पत्ति किससे मानी जाई, मानी गई? ठीक है, बहुत ही अच्छा प्रश्न बन सकता है प्रीलिम्स में। भोसला वंश की जो उत्पत्ति है वो सिसोदिया वंश से मानी जाती है, इसको ध्यान में रखना, सिसोदिया वंश से मानी जाती है। और ये जो सोर्स है आप लोग को देखने को मिलेगा प्यारेलाल के गुप्त, प्यारेलाल गुप्त की पुस्तक है प्राचीन इतिहास, वहां पे आप लोगों को ये देखने को मिल जाएगा जो इसका सही आंसर है वो। ठीक है, तो भोसला वंश की उत्पत्ति किससे हुई? तो सिसोदिया वंश से हुई। अगला प्रश्न है, निम्न में सही युग्म की पहचान कीजिए। यहाँ पर राजा के नाम दिए हुए हैं एक तरफ और दूसरा तरफ उनके शासन क्षेत्र दिए हुए हैं। मैंने आप लोगों को स्टार्ट में ही बता दिया था रघुजी प्रथम के पुत्र जो रहते हैं उनको कौन कौन सा क्षेत्र मिला रहता है शासन चलाने के लिए। तो जानो जी नागपुर क्षेत्र, मूधो जी चांदा क्षेत्र, साबाजी बरार क्षेत्र, बिंबाजी छत्तीसगढ़ क्षेत्र। क्या सभी सही हैं इसमें से? देखना है कौन कौन सा सही है, तो सभी सही है यहाँ पे। ठीक है, चारों युग्म सही है। साबाजी बरार में, मूधोजी चांदा में, जानो जी नागपुर में। अगला प्रश्न है, बिंबा जी ने राज व्यवस्था हेतु किन्हें नियुक्त किया था? बिंबा जी ने राज व्यवस्था हेतु कुल दस अधिकारियों को नियुक्त किया था। इसमें वो दस अधिकारी कौन कौन से थे हम लोग उसको उनको देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं राज व्यवस्था के लिए, राज व्यवस्था को संभालने के लिए किसको नियुक्त किया गया था? घोड़ो महादेव, सीताराम तोरिया, दामोदर दास या दिनकर राव। तो इसका सही उत्तर है घोड़ो महादेव। घोड़ो महादेव को राज व्यवस्था को संभालने के लिए नियुक्त किया गया था और इनकी सहायता के लिए एक और व्यक्ति को नियुक्त किया गया था जिसका नाम है कृष्ण भट्ट मोहिले। ठीक है, कृष्ण भट्ट मोहिले, कृष्ण भट्ट उपाध्याय, माफ करना, कृष्ण भट्ट उपाध्याय। अगला जो प्रश्न है कृष्ण भट्ट उपाध्याय, ठीक है। अगला जो प्रश्न है वो है सूची वन और सूची टू को सुमेलित कीजिए। ठीक है, एक तरफ दिए गए हैं अधिकारियों के नाम, दूसरी तरफ उनके दायित्व दिए गए हैं कि उनका कार्यभार क्या था। अभी हमने जो पढ़ा बिंबा जी के समय घोड़ो महादेव राजव्यवस्था को संभालने के लिए एक अधिकारी हुआ करते थे, उसी प्रकार से नौ और अधिकारी हुआ करते थे जो अलग अलग विभाग को संभालते थे। ठीक है, तो यहाँ पे उन अधिकारियों के नाम दिए गए हैं और उनके कार्यभार दिए गए हैं। रामचंद्र बख्शी, रामचंद्र मजूमदार, कृष्ण जी मोहिते, नीलू पंडित। ठीक है, तो रामचंद्र बख्शी यहाँ पे बता देता हूं इसका सही उत्तर। रामचंद्र जो बख्शी रहते हैं वो किला प्रमुख रहते हैं। ठीक है, और रामचंद्र जो मजूमदार रहते हैं वो लेखा अधिकारी रहते हैं। ठीक है, और कृष्ण जी मोहिते, कृष्ण जी मोहिते जो रहते हैं राजस्व विभाग के अधिकारी रहते हैं और नीलू पंडित जो है सेनापति रहते हैं। ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, कौन कौन है यहाँ पे? रामचंद्र बख्शी कौन है? रामचंद्र बख्शी किला प्रमुख है। रामचंद्र मजूमदार जो है क्या है? लेखा अधिकारी हैं। मजूमदार लोग ज्यादातर लिखा पढ़ी वाला काम ही देखते हैं, ज्यादातर आप लोग देखोगे हर जगह पे। तो मजूमदार क्या है? लेखाधिकारी है। कृष्ण जी मोहिते क्या है? राजस्व विभाग के अधिकारी हैं। और नीलू पंडित कौन है? सेनापति हैं। इसी प्रकार से सैन्य विभाग में एक और व्यक्ति रहते हैं जिसका नाम रहता है पांडुरंग।
पांडुरंग, ठीक है, ये सैन्य विभाग में रहते हैं, सैन्य विभाग में रहते हैं। इसके अलावा कादर खान, ठीक है, महमूद, मसारिल्हे, ठीक है, और कृष्ण भट्ट उपाध्याय, ठीक है। इस प्रकार से आप लोगों को दस अधिकारी के नाम देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक, दो, तीन, चार लोगों का नाम मिल गया, पांच, छह, सात, आठ, नौ और एक नाम घोड़ो महादेव का। तो इस प्रकार से आप लोगों को दस अलग अलग व्यक्तियों के नाम देखने को मिलेगा जो किस अधिकारी रहते हैं, किसके शासनकाल पे, बिंबा जी के शासनकाल पे नियुक्त अधिकारी रहते हैं इन लोग, ठीक है। टोटल दस लोग हैं। रामचंद्र बख्शी, रामचंद्र मजूमदार, दो लोग भगवान राम के नाम से हैं, रामचंद्र बख्शी और रामचंद्र मजूमदार, दो लोग भगवान कृष्ण के नाम से हैं, एक कृष्ण भट्ट उपाध्याय और दूसरा कृष्ण जी मोहिते, ठीक है। और एक पंडित है और एक पांडुरंग है, ठीक है। तो आप लोग को छह नाम ऐसे याद हो जाएंगे, पंडित और पांडुरंग। घोड़ो महादेव का नाम याद रखना ही है क्योंकि वो राजव्यवस्था के प्रमुख अधिकारी थे, ठीक है। तो सात नाम याद हो गए। इसके अलावा तीन नाम आप लोग को मुस्लिम नाम देखने को मिलेगा, कादर खान, महमूद और मसारिल्हे, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोगों को याद रखना है दस अधिकारियों के नाम जो बिंबा जी के द्वारा नियुक्त किए गए थे शासन व्यवस्था को संभालने के लिए। बिंबा जी के निधन के पश्चात कौन सती हुई थी? बिंबा जी की तीन पत्नियां थी जो हमने देखा, आनंदी, उमा और रमा। आनंदी जो है आगे चलकर शासन व्यवस्था को संभालती है, ठीक है, और तो वो उनका वो तो सती नहीं होगी, ये एक आप एलिमिनेट कर सकते हो, ये तो नहीं आएगा। उमा और रमा में से तो याद रखना उमाबाई जो है ये सती हुई थी, सती हुई थी, और रमाबाई जो है वन की ओर चली गई थी, वन की ओर चली गई थी, ठीक है, वन की ओर प्रस्थान कर दी थी। तो याद रखना सती कौन हुई थी? उमाबाई सती हुई थी। बिंबाजी भोसले का शासनकाल क्या था? सत्रह सौ अंठावन से सत्रह सौ सत्तासी, सत्रह सौ सत्तासी से सत्रह सौ अट्ठासी, सत्रह सौ इकचालीस से सत्रह सौ पचपन या सत्रह सौ अट्ठासी से अठारह सौ इक्यासी, ठीक है। तो ये आप एलिमिनेट करके भी बता बना सकते हो। सत्रह सौ सत्तासी ये तो आएगा ही नहीं क्योंकि सत्रह सौ सत्तावन में ही उनका आगमन हो, हो गया रहता है, ये तीनों ऑप्शन नहीं आएगा। चार फरवरी सत्रह सौ सत्तावन, ठीक है, ध्यान रखना, छत्तीसगढ़ में बिंबा जी का आगमन कब होता है? बिंबा जी का आगमन छत्तीसगढ़ में कब होता है? चार फरवरी सत्रह सौ सत्तावन, ठीक है। शासन कब स्टार्ट करते हैं वो? शासन ये स्टार्ट होता है सत्रह सौ अंठावन से, जब ये प्रत्यक्ष शासन शुरू करते हैं तब, ठीक है।
तीसरा आप लोग को ना याद रखना है निधन। निधन हुआ है सात दिसंबर सत्रह सौ सत्यासी। निधन को पूछा जा चुका है व्यापम में, तो ये आप लोगों को याद रखना ही है। और इनका जो शासनकाल है वो कब से कब तक देखने को मिलेगा, सत्रह सौ अंठावन से लेकर सत्रह सौ सत्यासी तक, ठीक है। सत्रह सौ सत्तावन में जब आगमन होते हैं तो यहाँ पे कौन रहते हैं, मोहन सिंह जो रहते हैं वो शासन कर रहे होते हैं अप्रत्यक्ष रूप से। तो प्रत्यक्ष शासन मोहन सिंह की मृत्यु के बाद स्टार्ट करते हैं, इसीलिए इनका जो शासनकाल है वो सत्रह सौ अंठावन से लेकर सत्रह सौ सत्यासी तक रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे तीन चीजें याद रखना है। इनका निधन अगर पूछेगा तो कहाँ हुआ है, नर्रा नामक जमींदारी थी, वहां पे इनका निधन हुआ है। बिंबा जी के शासनकाल में कुल बत्तीस अधिकारियां इनके बत्तीस जमींदारियां जो है इनके अधीन रहती थी, उसमें से एक जमींदारी थी नर्रा जमींदारी, जहां पे इनका निधन हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। बिंबा जी का निधन सात दिसंबर सत्रह सौ सत्यासी में हुआ। इनका निधन नर्रा जमींदारी में हुआ। बिंबा जी के आगमन के समय छत्तीसगढ़ में मोहन सिंह का दबदबा था। बिंबा जी का छत्तीसगढ़ में आगमन उनकी इच्छा इच्छानुसार हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे सही कथन पूछा गया है, निम्न में से कौन सा कथन जो है सही कथन है, ठीक है। सही कथन की पहचान करना है, ये जो है क्वेश्चन है। तो सही कथन देखोगे आप लोग तो ये तो मैं बता चुका हूं, सात दिसंबर अठारह सत्रह सौ सत्यासी को इनका निधन होता है। कहाँ पे होता है, नर्रा जमींदारी में। दोनों कथन सही हैं। और मोहन सिंह का दबदबा था छत्तीसगढ़ में, ये भी मैं बता चुका हूँ। यहाँ पे जो उनका आगमन है बिंबा जी का, वो उनकी इच्छा के अनुसार नहीं होता है। बिंबा जी को ऐसी ऐसा भ्रम रहता है कि छत्तीसगढ़ जो है काफी गरीब एक क्षेत्र है, जहाँ पे उनको पर्याप्त पर्याप्त जो है पर्याप्त क्या नहीं मिल पाएगा, राजकोष नहीं मिल पाएगा, और वो उस तरह से शासन नहीं कर पाएंगे जिस तरह से नागपुर क्षेत्र में उनको शासन करने को मिलता, ठीक है। तो क्या करते हैं, उनकी इच्छा नहीं रहती। तो यहाँ पे जो सेंटेंस लिखा हुआ है उनका आगमन उनकी इच्छा अनुसार हुआ, ये बिल्कुल गलत है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक दो और तीन इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बिंबा जी ने रायपुर के कलचुरी शासक अमर सिंह को कौन कौन से परगने प्रदान प्रदान किए थे जीवन निर्वहन के लिए? तो तीन परगने हैं, कौन कौन से हैं, पाटन, राजिम, रायपुर, ठीक है। तीन परगने हैं जो उनको प्रदान किया गया था। इसका सही आंसर हो जाएगा। उस समय मैंने दो नाम बताया था, ठीक है, राजिम और रायपुर। एक और पाटन क्षेत्र है जहां पे उनको जीवन निर्वहन के लिए वो परगना प्रदान किया गया था, ठीक है। हालांकि आगे चलकर उनसे वो परगना छीन लिया जाता है और उनके जब पुत्र आते हैं शिवनाथ, तो उनको एक परगना दे दिया रहता है। यहाँ पे याद रखना, शिवनाथ सी, इनको एक परगना दिया गया रहता है, वो है बरगढ़ परगना। ठीक है, कहाँ का है ये? महासमुंद का परगना है, महासमुंद का। ठीक है, एक परगना इनको दिया रहता है जीवन निर्वहन के लिए। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से क्या बिंबा जी के शासनकाल से संबंधित नहीं है? यहाँ पे ध्यान देना, नहीं है पूछा जा रहा है ना। रायपुर में नियमित न्यायालय की स्थापना, राजनांदगांव एवं खुज्जी जमीन नामक जमींदारी का निर्माण, परगना पद्धति के सूत्रधार, रतनपुर एवं रायपुर का एकीकरण। ठीक है, तो यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है रायपुर में नियमित न्यायालय की स्थापना, ये गलत है। नियमित न्यायालय उन्होंने बनाया जरूर था, लेकिन कहाँ बनाया था? रतनपुर क्षेत्र में बनाया था। ठीक है, रतनपुर क्षेत्र में बनाया था नियमित न्यायालय। ठीक है, तो ये कथन गलत हो जाएगा, बाकी तीनों कथन इसके सही है। यहाँ पे अगर हम देखें बिंबा जी का जो शासनकाल था, बिंबा जी का जो शासनकाल था उसको हम लोग दो कैटेगरी में बांट के पढ़ सकते हैं। एक प्रशासनिक सुधार, प्रशासनिक सुधार और दूसरा स्थापत्य। ध्यान देना, बिंबा जी ने जो है अपना साम्राज्य विस्तार नहीं किया था। इनके अधीन कुछ जमींदारियां थी, जमींदारियों ने जब टकोली देने से मना किया तो उनके विरुद्ध आक्रमण, छूटपुट आक्रमण जरूर देखे गए, लेकिन इन्होंने अपने साम्राज्य विस्तार का प्रयास नहीं किया। ठीक है, तो याद रखना, इन्हें <clears throat> इन्होंने प्रशासनिक सुधार जरूर करवाए, जैसे कि रतनपुर और रायपुर कलचुरियों के समय भिन्न भिन्न क्षेत्र होते थे, शासन को संभालने के लिए उसका क्या करवाया इन्होंने, एकीकरण करवाया। ठीक है, तो ये इनका एक महत्वपूर्ण प्रशासनिक सुधार है। दूसरा, परगना पद्धति के सूत्रधार माने गए, इन्होंने परगनों में विभाजित किया छत्तीसगढ़ के क्षेत्र को अलग अलग परगनों में और शासन को संभाला। राजनांदगांव एवं खुज्जी दो जमींदारियों का निर्माण करवाया और रतनपुर में न्याय व्यवस्था को संभालने के लिए एक नियमित न्यायालय की स्थापना करी। ठीक है, इसके अलावा हम लोग देखें स्थापत्य में देखें तो स्थापत्य में इनका सबसे महत्वपूर्ण स्थापत्य आता है राम टेकरी मंदिर। राम टेकरी मंदिर जो रतनपुर की एक पहाड़ी पर निर्मित है। ठीक है, दूसरा देखें तो इन्होंने दूधाधारी मठ, दूधाधारी मठ का जीर्णोद्धार करवाया था, जीर्णोद्धार। ठीक है, ये याद रखना है। इसके अलावा प्रशासनिक सुधार में एक और चीज है, यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा मोहम्मद खां तारान को मदनगढ़, मोहम्मद खां तारान को एक क्षेत्र दिया था मदनगढ़, उनकी सैन्य बहादुरी के बदले पुरस्कार स्वरूप एक क्षेत्र दिया था जिसका नाम है मदनगढ़। ये भी आप लोग यहाँ रख लेना प्रशासनिक सुधार में। राम टेकरी मंदिर बहुत महत्वपूर्ण है, दूधाधारी मंदिर मठ का जीर्णोद्धार करवाया। दूधाधारी मठ का निर्माण जो हुआ था वो कलचुरी काल में हुआ था, जिसका निर्माण किया था बलभद्र दास ने। ठीक है, ध्यान रखना है यहाँ पे।
इसके अलावा इनकी जो पत्नियां रहती है, बिंबा जी की पत्नियां, वो कुछ मंदिर का निर्माण करवाई है, जिसमें से खंडोवा मंदिर एक प्रसिद्ध मंदिर है रतनपुर का। तो ये दो तीन चीजें आप लोग याद रख लेना स्थापत्य में, जो आप लोगों को पूछे जा सकते हैं पेपर में। असत्य कथन की पहचान कीजिए। बिंबा जी के शासनकाल में बस्तर एक स्वतंत्र राज्य था। महामाया मंदिर हेतु वार्षिक अनुदान देने की घोषणा की। बिंबा जी को सर्वाधिक टकोली खैरागढ़ से प्राप्त होती थी। कांकेर की जमींदारी पांच हजार रुपए वार्षिक उनको टकोली देती थी। तो बताइए क्या इनका असत्य कथन कौन सा है इनमें से? ठीक है, <clears throat> बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। देखिए, बिंबा जी के शासनकाल में बस्तर एक स्वतंत्र राज्य था, बिल्कुल सही है ये। हम सभी को पता है कि जब मराठे यहाँ पे स्थापित हुए तो बस्तर क्षेत्र में कौन शासन कर रहे थे? काकतीय वंश शासन कर रहा था। और उत्तर क्षेत्र में कौन शासन कर रहे थे? कलचुरी का कर रहे थे। तो कलचुरियों को तो इन्होंने हटा दिया, लेकिन बस्तर में जो काकतीय राजवंश थे वो शासन कर रहे थे जब मराठे यहाँ पे स्थापित हुए। तो तो बिंबा जी के शासनकाल में बस्तर एक स्वतंत्र राज्य था, उन लोगों के जीवन पर कुछ हस्तक्षेप नहीं करते थे इन लोग। और मैंने पहले भी बताया कि साम्राज्य विस्तार का प्रयास नहीं किया था इन्होंने, बिंबा जी ने। तो बिल्कुल सही कथन है। हालांकि बिंबा जी के शासनकाल में इनके जो सेनापति हैं नीलू पंत, नीलू पंत जो मैंने बताया था सेनापति हैं बिंबा जी के, उन्होंने सन 1770 में बस्तर पर आक्रमण किया था। बस्तर पर आक्रमण, हालांकि ये हार गए थे, ध्यान रखना। नीलू पंत जो बिंबा जी के सेनापति रहते हैं वो 1770 में बस्तर पर आक्रमण करते हैं और इस समय बस्तर का जो शासक रहता है वो रहता है दलपत देव। ये कौन है? एक काकतीय शासक है, ठीक है। दलपत देव हालांकि नीलू पंत को हरा देते हैं और ये छोड़ के भाग जाता है, जयपुर क्षेत्र में भाग जाता है जो नीलू पंत रहता है। तो ये याद रखना है आप लोगों को। महामाया मंदिर हेतु वार्षिक अनुदान देने की घोषणा की थी, बिल्कुल सही है। इन्होंने कुछ ग्राम भी दान कर दिए थे मंदिर के देखरेख के लिए। तो महामाया मंदिर हेतु वार्षिक अनुदान देने की घोषणा किया था। महामाया मंदिर हम सभी को पता है कि रत्नदेव प्रथम ने बनवाया था, जो कलचुरी शासक थे। बिंबा जी को सर्वाधिक टकोली खैरागढ़ से प्राप्त होती थी, बिल्कुल सही है। इनके अधीन कुछ जमींदारियां होती थी जहाँ पे सर्वाधिक टकोली जो है ये कौन देता था? खैरागढ़ देता था। लगभग लगभग चौबीस हजार रुपए की टकोली ये वार्षिक रूप से देता था, किनको? बिंबा जी को। कांकेर की जमींदारी से पांच हजार रुपए वार्षिक टकोली प्राप्त होती थी। ये बिल्कुल गलत कथन है ये। ऑप्शन डी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, असत्य कथन। यहाँ पे यहाँ पे ध्यान देना, कांकेर की जमींदारी से वो क्या करते थे? 500 सैनिकों की सहायता प्राप्त करते थे। 500 सैनिकों की। मूल रूप से याद रखना, कांकेर जो जमींदारी थी वो टकोली नहीं देता था, उनसे क्या करती थी? सैन्य सहायता लेती थी बिंबा जी जो है, सैन्य सहायता लेते थे बिंबा जी, ठीक है। कांकेर की जमींदारी से ध्यान रखना। यहाँ पे तीनों कथन सही है, कांकेर बस है वो गलत है।
बिंबाजी के शासनकाल में निम्न जमींदारी का विद्रोह हुआ था। यहाँ पे जो है कुछ कुछ जमींदारियां जो है टकोली देने से मना करती थी, तो बिंबाजी और कुछ जमींदारियों के मध्य संघर्ष देखने को मिला है। तो उनमें से कौन कौन सी जमींदारियां थी ये आपको पूछा जा रहा है। खैरागढ़, सरगुजा, चांग बखार, कोरबा और धमधा। तो इसमें ध्यान देना, खैरागढ़, सरगुजा, चांग बखार, कोरबा और धमधा, ये पांचों का जो है आक्रमण देखने को मिला था बिंबाजी द्वारा इन सभी जमींदारियों में। ठीक है, क्यों? क्योंकि इन लोग टकोली देने से मना करते थे। यहाँ पे सब कुछ ना कुछ खासियत है यहाँ पे सभी जमींदारी का। सत्रह सौ इक्यासी में आक्रमण होता है खैरागढ़ और सरगुजा जमींदारी में। कब होता है? सत्रह सौ इक्यासी में आक्रमण होगा खैरागढ़ और सरगुजा में। खैरागढ़ याद रखना सबसे ज्यादा टकोली देने वाली जमींदारी थी बिंबाजी को। सरगुजा क्षेत्र में आक्रमण हुआ सत्रह सौ इक्यासी में। चांग बखार क्षेत्र में भी आक्रमण हुआ था यहाँ पे सत्रह सौ पचहत्तर में। ठीक है, महिपत राव काशी ने यहाँ पर आक्रमण किया था। कोरबा क्षेत्र की अगर बात करें तो कोरबा एक ऐसा क्षेत्र था जिसको जब्त कर लिया था। जिस जमींदारी को जब्त किया गया था वो कौन सा जमींदारी था? कोरबा जमींदारी था, क्योंकि इन लोग बहुत ज्यादा विरोध कर रहे थे, टकोली देने से मना कर रहे थे। और एक धमधा जो क्षेत्र था, धमधा को ध्यान रखना, इनके जो राजा थे उन्होंने जल समाधि, जो जमींदार थे उन्होंने जल समाधि ले लिया था अपनी पति पत्नी के साथ। ठीक है, जो जमींदार थे और उनकी पत्नी थी, दोनों ने जल समाधि ले लिया था धमधा के जो जमींदार थे, जब आक्रमण किया बिंबाजी ने तो इन, इन पर। तो ये कुछ पांच प्रमुख जमींदारियां हैं। इसके अलावा आप लोगों को एक और जमींदारी जो मैंने बता दिया कांकेर, वो याद रखना है। इसके अलावा बस्तर जो रियासत था उस पर भी आक्रमण देखने को मिलता है। तो ये कुछ क्षेत्र है, चांपा में भी, पंडरिया में भी यहाँ पर कुछ आक्रमण देखने को मिलता है। तो ये आप लोगों को छह सात नाम है वो याद रखना है, चांपा, पंडरिया, कांकेर, बस्तर। ठीक है, इतना याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं। कुछ जमींदारी दी गई है और एक तरफ जमींदार दिए गए हैं। ठीक है, उनके जमींदार के नाम दिए गए हैं, पूछ सकता है क्योंकि इनके टाइम पे आक्रमण हुए हैं। कांकेर के जमींदार धीराज सिंह, धमधा रेवाराम, कोरबा फतेह सिंह, सरगुजा टिकैत। इसमें पहचानना है असत्य युग्म को। ठीक है, कौन सा जो युग्म है वो असत्य है। कांकेर का धीराज सिंह बिल्कुल सही है, धमधा के रेवाराम ये भी बिल्कुल सही है, कोरबा के फतेह सिंह रहते हैं जमींदार बिंबाजी के शासनकाल में, और सरगुजा में रहते हैं, ध्यान रखना, अजीत सिंह, अजीत सिंह रहते हैं। टिकैत जो राय रहते हैं, टिकैत राय, ये खैरागढ़ के जमींदार रहते हैं, खैरागढ़ के जमींदार। सरगुजा के जमींदार अजीत सिंह और टिकैत राय जो है खैरागढ़ के जमींदार रहते हैं। तो ये याद रखना ना आप लोग। इसके अलावा कवर्धा भी याद रखना, कवर्धा बहुत महत्वपूर्ण है। कवर्धा के जो जमींदार रहते हैं वो महाबली सिंह रहते हैं, महाबली सिंह। ये पेपर में पूछा जा चुका है हाल ही में व्यापम में कुछ दिन पहले, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, महाबली सिंह का नाम याद रख लेना। बिंबा जी के शासनकाल में कवर्धा के जमींदार कौन है? महाबली सिंह है, और इन्हीं को ही कवर्धा जो जमींदार हैं उनका संस्थापक भी माना जाता है, ठीक है, महाबली सिंह को। तो ये कुछ जमींदारियां हैं जो आप लोगों को याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, बिंबा जी के शासनकाल में निर्मित स्थापत्य नहीं है। सुमेर दरवाजा का पुनर्निर्माण बिल्कुल सही है। सुमेर दरवाजा जब सबसे पहले आक्रमण किया था भास्कर पंत ने रतनपुर में, तो सुमेर दरवाजा को तोड़ दिया था, तो बिंबा जी क्या करते हैं, उनका पुनर्निर्माण करवाते हैं, बिल्कुल सही कथन है। दूधाधारी मंदिर दान पत्र जारी एवं जीर्णोद्धार, दूधाधारी मंदिर का दान, दूधाधारी मंदिर को दान पत्र दिया था और जीर्णोद्धार भी करवाया था, ये भी बिल्कुल सही है। रामटेकरी में काले ग्रेनाइट की मूर्ति स्थापित है, काले ग्रेनाइट की मूर्ति जो है स्थापित है, ये भी बिल्कुल सही है। वहां पे जो मूर्ति स्थापित की गई है अलग अलग भगवान की, वो किसकी है? राम आ, काले ग्रेनाइट की है। खंडोवा मंदिर का निर्माण बिंबाजी द्वारा किया गया था, ये बिल्कुल गलत कथन है। खंडोवा मंदिर का जो निर्माण है वो आनंदी बाई द्वारा किया गया था। आनंदी जो है बिंबाजी की पत्नी रहती है, ठीक है। किसने किया था? आनंदी बाई ने किया था खंडोवा मंदिर का निर्माण। इसके अलावा लक्ष्मी नारायण मंदिर का भी निर्माण किया गया था। तो ये कुछ कुछ चीजें हैं जो आप लोगों को याद रखना है। लक्ष्मी नारायण मंदिर बिंबाजी के शासनकाल में निर्मित हुआ था, ठीक है। इसके अलावा संगमेश्वर मंदिर का भी निर्माण हुआ था रतनपुर में, उसको भी याद रख लेना। संगमेश्वर मंदिर रतनपुर में किसके टाइम पे? बिंबाजी के शासनकाल में। लेकिन खंडोवा मंदिर याद रखना आनंदीबाई ने बनवाया था। और यहाँ पर जो महामाया मंदिर है उसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा आनंदीबाई द्वारा बिंबा जी की एक खड़ी हुई मूर्ति स्थापित करवाई गई है बनवा के, ठीक है। कहाँ पे? महामाया मंदिर में। मोहम्मद खां तरान को सैन्य सेवा में बहादुरी के बदले बिंबाजी भोसले ने कौन सा क्षेत्र पुरस्कार स्वरूप भेंट किया था? ठीक है, तो ऑप्शन है मदनगढ़, धमधा, कांकेर और सिहावा। इसको पहले भी बता चुका हूं, मदनगढ़ इसका सही आंसर है। आप लोगों को बताना है कि मदनगढ़ जो है किस, जो कौन सी रियासत है उसका प्राचीन नाम हुआ करता था, ठीक है, या किस जमींदारी का प्राचीन नाम हुआ करता था। जमींदारी है ये, कौन सी जमींदारी का प्राचीन नाम हुआ करता था मदनगढ़, तो इसको बताना है आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, ठीक है। तो आज हमने पढ़ा बिंबाजी का जो शासनकाल है वो अच्छे से, क्या क्या इस समय प्रशासनिक सुधार हुए, क्या स्थापत्य हुआ, किन संघर्षों का उनको सामना करना पड़ा, किस प्रकार से बिंबाजी ने जो है कलचुरियों को विस्थापित किया यहाँ से। तो इन सभी घटनाक्रम को हमने काफी अच्छे से पढ़ा आज की क्लास में, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे छत्तीसगढ़ में किस प्रकार से सूबा शासन स्थापित होता है, कौन कौन से सूबेदार रहते हैं, उसको एक एक करके हम लोग समझेंगे, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, पढ़ते रहिए, धन्यवाद।